Welcome Amar sir YouTube channel, इस पर आप सबों का स्वागत है। आज teachers day है। इस दिन के अवसर पर हम लोग उस महान शिक्षाविद को याद करते हैं जिनके जन्म दिवस को हम शिक्षक दिवस के रूप में मनाते हैं, जो भारत के पहले उपराष्ट्रपति थे और फिर राष्ट्रपति बने, स्वर्गीय सर्वपल्ली एस राधाकृष्णन। शिक्षक की जो भूमिका होती है हर व्यक्ति के जीवन में होती है। व्यक्ति के व्यक्तित्व के निर्माण से शिक्षक जुड़ा है और व्यक्ति के व्यक्तित्व के उज्ज्वलता से हमारा देश और पूरी दुनिया जुड़ी है। इसलिए शिक्षक दिवस के दिन हर व्यक्ति अपने उस शिक्षक को याद करता है जिसने उसके जीवन को रूप देने के लिए अथक परिश्रम किया। आज के दिन सबसे पहले मैं अपने उस शिक्षक को याद कर रहा हूँ जिनका मेरे जीवन के जीवन में, मेरे व्यक्तित्व के निर्माण में और मेरे मैथमेटिक्स में बहुत बड़ा योगदान रहा, श्री शिवमरन सिंह। मैं सिर्फ इतना ही कहता हूँ कि सादगी से भरा उनका जीवन, शून्य से आप स्टार्ट करें, कुछ नहीं आता, कोई फर्क नहीं पड़ता, सब कुछ आप सीख सकते हैं। ये मैंने उनसे ही सीखा और यही बात मैं उन, आप सबों को भी कहता हूँ। इंटर में, आईएससी में, जबकि मैं एक सिंपल हिंदी मीडियम स्टूडेंट हूँ, सरकारी हिंदी मीडियम स्कूल से पढ़ा, सिर्फ चार महीने में, फोर मंथ्स में मैथ्स में एक तरह से इंटर में ज़ीरो बोलिए से अपने उस महान सर की बदौलत मैं डिस्टिंक्शन ला सका। ये उनका अप्रोच था। मेरे सारे अप्रोच में उनकी झलक मिलती है। मैं अपने यूट्यूब चैनल पर ये पूरी कोशिश करता हूँ कि तमाम स्टूडेंट्स जो दूर दराज के क्षेत्र में रहते हैं उन सबों को मदद पहुंचा सकूं। हज़ारों की संख्या में स्टूडेंट्स सक्सेसफुल हुए हैं, लाखों की संख्या में स्टूडेंट्स को मैंने पढ़ाया है। पिछले लगभग 27 इयर्स से मैं इस लाइन में हूँ। स्टूडेंट्स का जो प्यार मुझे मिला है वही मेरी प्रेरणा है। वो मुझे याद करते हैं, जो जहाँ हैं, जिस रूप में पोस्टेड हैं, स्नेह और प्यार देते हैं, यही मेरी पूंजी है।
यूट्यूब चैनल amar sir और एक दूसरा यूट्यूब चैनल amar sir Hindi, इन दोनों के माध्यम से मैं दूर दराज के क्षेत्र में रहने वाले स्टूडेंट्स को मदद पहुंचाना चाहता हूं। जो मेन चैनल ये है amar sir, इसमें सारे एग्ज़ाम्स के लिए होते रहे हैं, आगे भी होते रहेंगे। दूसरे फैकल्टीज जुड़े हैं, इसको आगे बढ़ाना है। लेकिन एसएससी रेलवे स्पेशली बहुत बड़े स्टूडेंट का टारगेट है। तो amar sir हिंदी पर आज से नए अंदाज में शुरुआत करता हूँ। मेरा मैथमेटिक्स और राजीव सर उनका जनरल नॉलेज, जनरल स्टडीज़ सिलसिलेवार ये चलेगा। मेरे क्लासेस शाम में पाँच बजे से होंगे और राजीव सर के क्लासेस छः बजे से होंगे। यहाँ से शुरुआत हो रही है आज से और धीरे-धीरे ये आगे बढ़ता जाएगा और भी फैकल्टी जुड़ते जाएंगे। पढ़ाई के प्रति आपका अप्रोच क्या होना चाहिए? कोई भी व्यक्ति इन जनरल जन्मजात सब कुछ सीखे हुए पैदा नहीं लेता। सीखा हुआ टैलेंट अगर उसके अंदर है भी, जिसको हम बोलते हैं जन्मजात गुण, उसको अगर सही परिवेश और सही शिक्षक का मार्गदर्शन न मिले तो फिर वो मंजिल तक नहीं पहुंच पाता। और जिसके पास कुछ नहीं होता वो कभी भी कहीं से भी अपनी यात्रा की शुरुआत कर सकता है और कोई भी मंजिल उससे दूर नहीं। चाहे कंपटीशन कितना भी बढ़ जाए, जब इनिशियल आपको सक्सेस नहीं मिल पाता तो आपको हतोत्साहित होना लाजमी है। लेकिन मैं उसी समय कहता हूँ कि जब निराशा की चरम सीमा होती है, वहीं से आशा का संचार होता है। डरने की ज़रूरत नहीं है। हर व्यक्ति को जीवन में अवसर मिलते हैं। एक अवसर छूटा, दूसरा, दूसरा छूटा, तीसरा। बस उस अवसर का लाभ उठाने के लिए आपके अंदर वो ललक होनी चाहिए, मेहनत करने की वो क्षमता होनी चाहिए। जीवन में कोई मंजिल नहीं जो आपसे असंभव किनारे पर दूर हो। हर वो मंजिल आपके नज़दीक आ जाएगी यदि आपका डेडिकेशन। कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में जितना ज़्यादा आप कंसंट्रेट करते हैं। ऑब्जेक्टिव एग्जाम के ख्याल से आपका अप्रोच यदि सही है, कंसेप्ट क्लियर है और उसकी सफिशिएंट प्रैक्टिस करते हैं, तो फिर लगातार आगे बढ़िए, सफलता तो आपको मिलनी है। ये मैं अपनी लगभग 27 इयर्स के टीचिंग एक्सपीरियंस के आधार पर कह रहा हूँ। तरह तरह के एग्जाम्पल मौजूद हैं। किन किन विषम परिस्थितियों में स्टूडेंट ने सफलता पाई है, ये सभी मिसाल है। किसी स्टूडेंट को 3-4 साल भी लग गए, लेकिन उसने अपनी जिद नहीं छोड़ी और अंततः पा के रहा। हर दिन गुजरते दिन के साथ आपको आगे बढ़ना है। आप ये देखिए कि कल कहाँ थे और आज आपने क्या सीखा, पिछले 24 घंटे में आपने कितनी प्रैक्टिस की, कौन सा कंसेप्ट आपको समझ में आया। अगर रोज आप आगे बढ़ते हैं तो वो कौन सी मंजिल होगी जो आपसे दूर होगी। मैं हर कदम पर आपके साथ हूँ। देखिए, यूट्यूब पर मैंने शुरू किया 2016 में, जब करीब करीब 20 घंटे लगते थे वीडियो अपलोड करने में। मैं दोपहर में लगा के छोड़ देता था, अगले दिन सुबह में जाकर वो अपलोड होता था। उस ज़माने से मैंने शुरू किया। लेकिन स्टूडेंट्स में एक बड़ी संख्या होती है जो पेड बैच में पढ़ना चाहते हैं। मैं बार-बार कहता रहता हूँ, पहले भी कहता था कि जो यूट्यूब पर ठीक से पढ़ते हैं उनको किसी पेड बैच की ज़रूरत नहीं होती। फिर भी मेरे बोलने से क्या होता है, पेड बैचेस की ओर रुझान होती ही है। ठीक है, उसके कुछ फ़ायदे हैं, उसमें पीडीएफ भी मिलता है, सिलसिलेवार होता है, एक चैप्टर ख़त्म होने के बाद दूसरा शुरू होता है, ये सब चीज़ें हैं, थोड़ा कम समय में उसका प्रिपरेशन हो जाता है। तो डिमांड और इसको ध्यान में रख करके ही मैंने दो ऐप लिए बनाए। एक amar sir math dikhta hai, इसमें सब कुछ है लेकिन बैंक स्पेशल रहेगा ये, और दूसरा अमर सर एसएससी रेलवे, जो एसएससी रेलवे को ध्यान में रख करके है। तो जो पेड बैच में पढ़ना चाहते हैं वहाँ पर पढ़ सकते हैं, टाइम सेव होता है, ये सब कुछ ठीक है। लेकिन इससे ये बात तनिक भी प्रभावित नहीं होती कि यूट्यूब पर बिना कोई पैसा खर्च किए हुए आप लगातार पढ़ते हुए सक्सेस पा सकते हैं। थोड़ी मेहनत होती है खोजने में, लेकिन उसको भी मैंने सजाया हुआ है। हर चैप्टर का प्लेलिस्ट है। नया स्टूडेंट को ये समझ में नहीं आता कहाँ से शुरू करें, तो वो लिखे चैप्टर का नाम बेसिक कैलकुलेशन amar sir आ जाएगा। उस प्लेलिस्ट में सारे 100 से ज़्यादा वीडियोस होंगे।
लिखिए profit and loss by Amar sir, तो आपको वो प्लेलिस्ट आ जाएगा। और उस प्लेलिस्ट में मतलब हर प्लेलिस्ट में हंड्रेड प्लस वीडियोस हो गए हैं। इंडिविजुअली इस एजुकेशन फील्ड में, ऑनलाइन एजुकेशन में मैंने लगभग तीन हज़ार वीडियो बनाए हैं। मुझे नहीं लगता कि और कोई एडुकेटर इस फील्ड में होंगे जिनके इतने वीडियोज होंगे। लाइव सेशंस हो सकते हैं लेकिन वीडियोज नहीं होंगे। तो ये खजाना है, इसका फ़ायदा उठाइए। जो स्टूडेंट इकोनॉमिकली वीक हैं उनको कहीं भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। यूट्यूब चैनल के माध्यम से सब कुछ तैयार कर सकते हैं, प्रिपरेशन कर सकते हैं। और ये तो उदाहरण है, हज़ारों की संख्या में स्टूडेंट्स यूट्यूब चैनल और मेरे उन वीडियोस को फॉलो करते हुए पास हुए हैं। इससे बड़ा सबूत क्या होगा? उनके कमेंट्स हर जगह मौजूद हैं। एक बार फिर इस दिन मैं आप सबको आपके प्यार और स्नेह के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं और टीचर डे की बहुत बहुत शुभकामनाएं। Okay, thank you.